अलो students good morning आज अभी हम लोग quadrilaterals जो टॉपिक है उसको continue कर रहे है quadrilateral में अभी हम लोगों ने यह देख लिया था that sum of all the interior angles sum of all the angles interior angles of a quadrilateral is 360 degrees और यह प्रूब भी कर लिया था इसको कि अब यह साथ करते हैं triangle के सारे angles का sum of all three angles चलो एक नया concept भी बता दें इसी के बार ने some of all three angles of a triangle is 180 अब quadrilateral को देखू quadrilateral is a four sided figure अब अच्छे देखना द्यान से समझे ना सबोस ही ऐसा कुछ है quadrilateral can be divided into two triangles quadrilateral can be divided into two triangles एक triangle के तीनो angles का addition 180 मतलब अगर आप ध्यान से देखें उपर वाले ट्राइंगल के एंगल का addition 180 और नीचे वाले कुछ लिखना है sum of all angles of a quadrilateral एसा कुछ आ जाएगा quadrilateral जो है four sided figure है suppose if you are having a pentagon five sides वाला one two three four and this is five इसको अगर आप देखें तो इसमें pentagon के तीन triangles बनेगे pentagon will be having three triangles इसके तीनो angles का addition इसके तीनो angles का addition और इसके तीनो angles का addition अगर आप लेंगे तो pentagon के सारे angles का addition बिल जाएगा तो जो result अभी हमने quadrilateral का लिया था उसी को अभी हम लोग generalize करके आगे बढ़ा रहे हैं ओके कुछ कुछाग्र एसांसर नहीं so sum of all the angles of a pentagon some of all the angles of a pentagon pentagon के सारे angles का addition मतब एक ये वाला angle ये वाला ये वाला ये वाला और ये वाला कैसे मिल जाएंगे तीन triangles एक ये वन गया एक ट्राइंगल ये वन गया और एक ट्राइंगल ये वन गया तो 180 प्लस 180 प्लस 180 यानि इतना जाएगा 540 एक दो लोगों ने अंसर देनी दिया है तो ट्राइंगेल में 1 इंटू 180 आ रहा है को कौड्री लेटरल में 2 इंटू 180 आ रहा है पेंटागन में 3 इंटू 180 आ रहा है मिल आप ट्राइट टू रिलेट के लिए एक ऐसा फिगर जिसमें तीन साइट से हैं उसका अंसर 180 है मतलब इसको ऐसा कह सकते हैं कि इसके सारे एंगल्स का एडिशन 3-2 इंटू 180 यह समझे आ जागी बात अभी तीन साइट से हैं दो क्यों माइनस कर रहा है वो अभी आप जनरलाइज करके हम फार्मुला बनाने के कोशिश कर रहे हैं चार साइट से कर रहें तो सम आफ ओल दी फोर एंगल्स विल भी 4-2 इंटू 180 मत अब कितना 360 आ जाएगा चार साइट से हैं तो इस विल भी रेप्रेसेंटिंग नम्मर आफ साइट टू सभी जगे आएगा अगर आप पेंटागन ले लें बिटा तो क्या आएगा फाइं साइडेड फिगर है माइनस टू कर दें और इंटू 180 तो यह कितना जाएगा 3 इ माइनस हो रहा है क्यों क्योंकि अगर तीन साइड ले रहा है तो 180 अब तीन साइड से 180 अगर बना रहा है त्री माइनस टू किया चार साइड में 360 अंसर आ रहा था मुलब 2 इंटू 180 तो अब अनने चार साइड में से दो फिर से माइनस कर दिया 4 माइनस 2 इंटू 180 तो वी से that sum of all the angles of a pentagon is 5 minus 2 into 180 याने 3 into 180 याने 540 आप देखो बिटा okay someone has answered what I am about to teach कुछ लोग बड़ी मनलब जल्दी अंटिस्पेट कर रहे हैं आप देखो हेक्सागन अगर आप ही हम लोग ले ले hexagon बिटा फोन को म्यूट रखना है hexagon अगर अब ही हिंदु ले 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 तो hexagon is a six sided figure one one two three four five and this is six अब इसमिते को एक triangle यह बन जाएगा दूसरा triangle यह बन जाएगा तीसरा यह one two three and four तो answer इसका इसका इसके तीनों यह one eighty यह one eighty यह भी one eighty और यह भी one eighty तो सारे अइंगल का addition कितना जाएगा four into one eighty और इसको केसा भोलेंगे फिर से six minus two into 180 तो तो n-sided polygon अगर है, for a n-sided polygon, यह चीज लिख लेना formula बनाकर, for a n-sided polygon, sum of all angles, और angles के अगर हम भी बात करते हैं, तो interior angles, this will be equal to n-2 into 180, sum of all the angles, sum of all the angles of a polygon will be n-2 into 180, अब इसमें सुनना, इसका मतलब यह है, n-sided polygon में, अगर सारे अंदर के angles का addition करने काना, तो यह है, तो अब इसको verify करें, triangle के लिए, triangle में n की value कितनी होते हैं, 3, n की value 3 का मतलब क्या है, कि किसी triangle में कितने sides होते हैं, तो triangle में there are 3 sides, तो n की value 3 रख लिए, n की value 3 रखो, तो 3 minus 2 into 180 आएगा, और यह 3 minus 2 into 180 आएगा, ने 180, quadrilateral के लिए, n की value 4 आएगा, तो formula कैसे लगेगा, 4 minus 2 into 180, तो हम लोगों ने verify करके भी देख लिए, अब इसके बाद, इसमें एक चीज और सुन लेना, अब और सारी चीजें बता दे रहे हैं, क्योंकि अब यह start हुआ है, तो, we'll be discussing all the possibilities, अब इसमें, suppose for example, अगर कोई regular shaped polygon है, regular polygon, regular polygon क्या होगा, मतलब जैसे, suppose for example, अगर आपने कोई pentagon लिया, five sided figure, इसमें यह regular shape नहीं है, regular shape polygon क्यों नहीं है, क्योंकि एक side की length इतनी है, दूसरे side की link देखो, बहुत ज़्यादा है, link अगर सारे sides की अलग-अलग है, तो regular polygon नहीं है, तो regular polygon की खासियती रहती है, कि angles देखो, आप इस angle को देखो, और इस वाले को देखो, regular shaped polygon अगर होता है, तो यह angles बराबर होता है, यह देखो, इक्वल तो नहीं देख रहा है, यह acute angle है, 90 से चोटा है, यह देखो, 90 से बड़ा है, so, for a regular shaped polygon, we say that, the angles will be equal, अच्छे सुनना हमारी बात, यह सबोज एक अच्छा सा regular polygon अभी हम लोग बना ले, हो सकता है, तो लोग जादा अच्छा बना लोगू, इसमें यह regular shaped polygon है, तो regular shaped polygon में सारे sides की लेंग बराबर होगी, पहली चीज़, सारे angles बराबर होगी, अगर यह सारे angles बराबर हैं, यह six sided figure है, यहने hexagon है, hexagon है, मतलब n की value 6 होगी, sum of all the angles कितना होगा पीटा, sum of all angles, is n-2 into 180, ऐसा कुछ होता है, सारे angles का addition कैसे मिलेगा, n-2 into 180, n कितना है, 6 है, तो कितना आएगा बिजा, यह जाएगा 6-2 into 180, यहने 4 into 180, ऐसा कुछ आएगा, यह सारे angles को मिलाकर बना है, angles कितने हैं, 1, 2, 3, 4, 5 and 6, तो sum of 6 angles, is 4 into 180, 6 angles का addition, और चुकि यह regular shape का है, तो X, X, सभी को मान सकते हैं, यह कितना आजाएगा पीटा, 6X आजाएगा, 6X is equal to, 4 into 180, यहने X की value कितने हैं, 4 into 180, divided by 6, 6, 3's are 18, माला 120 degrees का एक angle आएगा, तो what can you do, you can find out, you can find out one angle, if this is of a regular shape, अगर यह regular polygon है, तो आप एक angle निकाल सकते हैं, तो एक angle निकालने का तरीका क्या रहेगा, some of all the angles का formula मालम है, some of all the angles अगर आपको मालम है, तो you can, बिर फोन को mute रखना, सभी लोग उससे पहले भी अभी उने advice दिया, whatever be the type of class, मतलब विदर you are sitting in an actual classroom or a virtual classroom, then your phone should be muted, the prerequisite of any class is try to avoid any sort of disturbance or distraction, अब इसमें देखो, इसमें अभी हम्रों को नहीं बोला, क्योंको फ्लो देखो, अब हम पढ़ा लेते, फ्लो डिस्टर्ब हो गया, किसी का phone बजा है, अब इसमें अभी हम्रों को नहीं ये क्या बोला, कि sum of all the angles, is n-2 into 180, और कितने angles हैं, n angles, n angles का जो addition है, येतना है, तो one angle कितना आएगा, तो ये formula बना कर लिख लेना, one angle will be n-2 into 180, divided by n, ये formula बना कर लिख लिजिए और याद रखना, तो आज अब हमने दो नए formulas लिए हैं, दो नए formulas क्या हैं, हम इतने सब description के बाद, conclusion लिख दें एक line में, sum of all the angles, is n-2 into 180, sum of all the angles, of a polygon, is n-2 into 180, और दूसरा क्या है, each angle, of a regular polygon, सारे angles का addition, और एक angle, दोनों का formula बना कर दे दिया, n-2 यह दोनों अभी अपनों को ने बनाए हैं, n-2 into 180, अब इसमें आप यह विलुक कोश्त प्राइल ले रहे हैं, ये स्टीडे़ और सुझें सम्प्राइलंस, तुदे़े और सुझें सब गोर, Diagrams लेकर Diagrams दो करते जाना साच में सरूप करते जाना Suppose the angles are 50 120 and 130 यह X बताना है Question No.1 अब इसमें यह Quadrilateral है तो Quadrilateral में सारे angles का addition 50 plus 130 plus X plus 120 50 plus 130 plus X plus 120 सारे angles मिलाकर 360 आएगा क्योंकि अब यह में वालब ही यह सबसे basic result है जो अब यहम लोगोंने कल डेराइट किया था जो लोगों कल नहीं थे Sum of all the four angles will be 360 50 plus 130 plus X plus 120 is equal to 360 क्योंकि किसी भी Quadrilateral में चारों आइंगल्स का addition 360 आना चाहिए अब इससे X निकाल सकते है तो यह कितना जाएगा 130 plus 120 विल भी अब बोलते जाओं आंसर्स मेसेज करते जाना 130 plus 120 विल बी 250 250 plus 50 विल भी 300 X विल भी 360 माइनस 300 इनका जो addition है यह जो angles अब यहम लोगों को मालम है उन angles का addition we are knowing इन angles का addition कितना है 300 और चारवा एंगल का addition 360 है तो answer to this will be 60 पहला कुश्टन अब थोड़ा जदी जदी करना यह अब तुम लोगों को करने हैं दीरे दीरे अब यह हम लोग क्या करेंगे questions जो है तुम लोगों के उपर ज्यादा छोड़ते जाएंगे हम थोड़ा कम करेंगे question number 2 यह एक अंगल बाहर का एसा कुछ बना हुआ है you have to find out the value of x question number 2 है यह एक इस कितना होगा यह बता हुआ तो इस में फिर से जो प्रॉपर्टी यूज होगी वो कान सी the sum of all the four angles sum of all the four angles will be 360 degrees मतलब x plus 60 plus 70 x plus 60 plus 70 और यह वाला मालब नहीं है अब चुकि यह एक linear pair बना रहा है मतलब एक line पर दो angles बना है एक यह 90 मालब है तो दूसरा वाला अपने आप 90 आएगा क्यों किसी line पर एक angle बने या दो angles यह तो को एक ही है और दूसरा ही है दोनों मिलाकर 180 आएगा और अगर आपने त्रीन angles बना लिए तो यह तीनों को मिलाकर भी 180 आता linear यह तो यह 90 दिया हुआ था प्राण्यम में तो इसकी वज़े से यह 90 आगा आप चार आइंगल्स हो गया एक सिक्स्टी सेवन्टी और 90 चारों मिलाकर कितना 360 आएगा एक निकाल जल्दी बताओ कुछ लोगों की मेसेज आने शुरू हो गये हैं 60 डिग्रीज इसमें देखू अच्छे यह पिछले आले का 60 बताओ के ओके 140 140 देखें 140 आ रहा है किसी और का 140 अभ्या का 140 आया है this is 130 plus 90 220 is equal to 360 x की वायू 360 minus 220 this will be 140 ठीके बिजाओ समरन ओके चलो next कि क्वेशन नम्मर थ्री कि साथ में करते जाना या जो लोगों की जवेट्री कमजोर है वो समझते बढ़ जाना स्क्रीन चॉट लेते जाना घर बर बाट पर कॉप्रीट करना या फिर आपके आसा उप्षन रहेगा यूट्यूप पर शांपू अवेलिबल रहेंगी यह ऐसा कुछ शेप है यह देखो डागरम देलो साथ में यह एक्स है यह भी एक्स दिया है और यह 30 डिग्रीज दिया है फाइंड आउट दी वाली ओफ एक्स अब इसमें सबसे पहली चीज़ तो यह है इस स्ट्रेट लाइन वाले को देखो आप यह 60 है यह 70 है माल लीजे इसको वाई ले लिया वाई अगर आपने लिया तो क्या आएगा यह स्ट्रेट लाइन पर बनने वाले अंगल्स का लीशन यह 60 प्लस वाई प्लस 70 यह कितना वाले टी आएगा किसी स्ट्रेट लाइन पर जितने भी अंगल्स बन रहो दो बन रहो तीन बन रहो चार बन रहो सभी का अडिशन वाले टी आता है तो वाई निकाल लो बिटा वाई विल भी 60 प्लस 70 ओ एक्स 140 अरे आगे तक आगे पहुंच हम बेटा थोड़े से slow है I have to be slow obviously क्योंके कुछ बच्चे जो है थोड़ा सा पीछे उनको भी साथ में लेकर चलना 60 प्लस 70 but I am very happy some of you okay okay I know you got the answer because some students are very bright मैं लग बहुरी बना completely question उनके answer जाजाते हैं यह ज्यादा तो नहीं हो गया चलो ठीके अब इसे 180 minus 130 किटना 50 आजाएगा अब यह 50 पता चल गया अब सिर्प अंदर के angles को देखना sum of all the interior angles questions questions बिटा आप थोड़े से अच्छे करना शुरू करेंगे अभी थोड़े से लेवल उचा रखेंगे न अब इसमें आप यहनों क्या लेंगे 30 plus x plus y 30 plus x plus y plus x 30 plus x plus y plus x is equal to 360 y अभी हम लोग निका रही चुके हैं और यह y को अगर आप simplify करें यह 30 plus 2x x plus x 2x plus y y की वाली 50 है is equal to 360 तो 2x यह 30 plus 50 मिला कर कितना आजाएगा 80 उस तरफ ले जाएं 360 minus 80 this will be 120 कर लो मेटर जल्दी से कम्रीट 10 next one this was question number 3 question number 4 question number 4 question number 4 देखो क्रिण बाएं यह तरफ व्याग्धा यह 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 सब्स्दी आग्दावा अब इसमें एक अंगल यह 90 दिया है और यह अंगल 30 डिग्रीज दिया है यह वाला अंगल एक से यह इधर पर वाई है अब इसमें आपको जो निकालना है इस प्रड़्म में पूचा है एक स्वाई प्लस जेड क्या होगा कोशन में जो पूचा है वो एक स्वाई प्लस जेड की वाईल्य पूची है ठीक है एक स्वाईनटी होगा परफेक्ट्ली होकी है कुछ आपको अब इसमें देखो प्रड़म में सबसे पहले तो ट्राइंगल को देखो अंदर ये अंदर हम क्या कर रहे हैं ट्राइंगल के अंदर वाले को यू लिख दिया बाहर कुछ मत देखना अगर आप यह हमने ऐसा बोल दिया तो आपको यह नहीं दिखना चाहिए यह भी नहीं दिखना चाहिए और यह भी नहीं दिखना चाहिए अब आप इसकी आदर डालो आप यह उनने जैसा बोला है जैसा इस्ट्रेक्शन देखो फॉल करना है जैसे भी उनने बोला ट्राइंगल के अंदर का हिस्सा देखो गोगे तो क्या जाएगा 90 प्लस 30 प्लस अंदर के अंगल्स का अडिशन 180 होता है तो अब इससे यू निकाल सकते हो बिता है यू कैसे मिलेगा 180 यह दोनों मिलाकर 90 और 30 मिलाकर 120 होगा 120 को उस तरफ ले जाएंगे तो माइनस 120 तो एक्स की यू की वाल्यू कितनी 60 आगई ओके यू इसके बाद ध्यान से सुनना अब हम लोग क्या करने वाले हैं देखो अच्छे से जेट 150 वाई 120 चलो ठीक है वेरी कुछ जेट 150 वाई 120 विल्को सही अब इसमें जो यूज होगा वो स्ट्रेट लाइन पर एंगल्स का कॉंसेप्ट कि अच्छे देखना क्योंकि जो अभी हम फिंगर पॉइंट आउट कर रहे हैं वो दिखाने के बाद तो हट जाएगा यहां से यह स्ट्रेट लाइन है स्ट्रेट लाइन पर दो एंगल्स बन रहे हैं यह वाला 90 बना हुआ है और यह वाला एक्स बना हुआ है तो स्ट्रेट लाइन पर एंगल्स का अगीशन 90 प्लस एक्स यह कितना 180 आएगा इससे आप एक्स नकाल लो एक्स कैसे मिलेगा 180 माइनस 90 बिलकुछ सही यह 90 आगया बहुत सारे लोगों का आगया है तो यह वाली स्ट्रेट लाइन देखू इस ट्रेट लाइन पर फिर से दू अंगल्स आ रहे हैं दू अंगल्स कौन से हैं इसमें इस वाली स्ट्रेट लाइन पर कौन से दू अंगल्स हैं 0 और 30 तो Z प्लस 30 इस इकल दू 180 तो Z की वाली 180 माइनस 30 आएगा याने 150 उसके बार यू भी आ चुका सॉरी वाई निकालना है हम लोगों को यू मालम है एक्स निकाल चुके हैं एक्स निकाला गया ओके एक्स की वाली 90 आ चुकी एक ही आ चुका है एक्स और Z आ गया अब वाई चाहिए वाई के लिए यह वाली स्ट्रेट लाइन देखो इसमें कितना आ जाएगा यहां पर करते हैं तो 60 प्लस वाई यह स्ट्रेट लाइन पर दो एंगल से सिर्फ इसको देखना इस पर दो एंगल से कौन से दो एंगल से हैं यह 60 प्लस वाई तो वाई की वाई भी बेटा कितनी आ जाएगी 180 माइनस 60 याने 120 अब हम लोगों को इसमें ध्यान से देखें x, y और z तीनों मालब है तो x प्लस y प्लस z बताना था x की वाई उन 90 y की वाई उन 20 और z की वाई उन 50 वाई ज रूख यूग शिंप्लिफई करो 6 360 वाई रूप्लिशमप्लिफग वाई वाई बहुत सारे लोगों का गया, दुरूब ठीक है, तो अभी हम ने बोला, कि ये जो एंगल्स इसमें बने हुए हैं, अनवेशा, 360, ठीक है पिटा, पर्फेक्ट्ली ओके, अब जो में बात बता रहें, वो सुनना, ये कोई ट्राइंगल अगर बना हुआ है, तो इसके अंदर के एंगल्स का एडिशन, तो 180 होता है, लेकिन एक्स्टेरियर आंगल दे लें, मतलब आपने इसको आगे बढ़ाया, तो यहाँ पर इस वाले को आगे बढ़ा ले, या फिर इसको आगे बढ़ाया, कैसा भी ले सकते हैं, अच्छा ने, इसको यहाँ पर नहीं बढ़ाया था, इसको आगे बढ़ा दिया, इधर पर इसको आगे बढ़ाया, और इधर पर इसको आगे बढ़ाया, और आगे हम पर इसको आगे बढ़ाया, so some of all these angles, these are the exterior angles, यह बाला यह वाला एंगल और यह वाला एंगल सारे एक्सटीर एंगल का जो एडिशन है वो 360 दिग्रीज आता है सम उफ और एक्स्टीर एंग एंगल्स अच्छे सुनना वेटा हमारी बार जब अंदर अब हमारा क्षेशन सुनना अंदर के एंगल्स का एडिशन थीक है पीट अब देखरो जो अभी हम पूछ रहें अंदर के एंगल्स का एडिशन अकर वनेटी है तो बहर के एंगल्स के एडिशन 360 डबल आ रहा है ठीक है ऐसी जारा है ये अब कोई कॉट्र अगर ले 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 लें और Quadrilateral के Exterior Angles अगर निकालें तो Quadrilateral के Under कांधर के अंधर के अंधर के अंगल्स का अदिशन कितना होता है, कोई बता चकता है? इसमें अभी हम लोगों नहीं है बोला कि अगर आप ऐसा कुछ ले ले सब्सक्राइब हम ने यह मार कर दिया है यह हंड्रेड ले लिया यह 210 हो गया 210 290 हो गया 70 चलो हमने एंगल जानूँचकर ऐसे ले लिए अब देखो अगर है अगर है तो अब आपको एक्स वाई जेड और यू इनका एडिशन बताना है है कि एक्स प्लस वाई ब्लस जेड प्लस यू अन्दर के एंगल का अडिशन 365 है अदर के अगर का अडिशन कितना tree 65 है बाहर के अंगल का अडिशन आपको पता ना है कि अब अब हम लोगों को वालिम है क्या कि sum of all the interior angles is 360 इसमें दिया भी हुपा है तो अगर यह 110 है तो यह 70 आ जाएगा बाहर वाला यह 100 है तो यह 80 आ जाएगा यह 70 है तो यह 110 आएगा यह 80 है तो यह 100 आएगा तो बाहर के सारे angles को अगर आप आठ करो तो 70 प्लस 100 प्लस 110 प्लस 180 यह बाहर के angles का addition भी थ्रीशिक्स्टी ही आने वाला है तो that's all for today वी तो रिने में गिन्這 चाथक्टेस आखर ने चर्टेक्सरार ठीक्रा छिएं